Hello Dosto, main kalpana आप सबका स्वागत है swad ghar ka me। आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक करिए और कमेंट करिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम बनाएंगे stuffed pyaaz pakoda. ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। और तो चलिए दोस्तों, इसे बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए हमें सामग्री चाहिए, उबले हुए आलू को मैश कर लें, शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, हरी मिर्च बारीक कटी हुई, चाट मसाला पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, धनिया पत्ती बारीक कटी हुई, शेजवान चटनी, अमूल चीज़, प्याज के रिंग्स, बेसन का घोल और तलने के लिए तेल। सबसे पहले हम एक बाउल में आलू ले लेंगे मैश किए हुए, शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, हरी मिर्च बारीक कटी हुई, धनिया पत्ती बारीक कटी हुई, हल्दी पाउडर आधा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार और चाट मसाला 1 चम्मच। साथ ही इसमें आधा चम्मच हम शेजवान चटनी डाल लेंगे और चीज़ को हमने तोड़कर डाल लिया है। अब इसे हम हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। हमारी स्टफिंग तैयार हो गई है। हमने प्याज के रिंग्स पहले से काट लिया है। अब हम प्याज के रिंग्स लेंगे और इसमें स्टफिंग को अच्छी तरीके से भर लेंगे। हमने सारे प्याज के रिंग्स में स्टफिंग भर ली है। हमने बेसन का घोल पहले से तैयार कर लिया है। इसके लिए हमने 1 कटोरी बेसन और स्वाद अनुसार नमक, साथ ही हमने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और एक गाढ़ा बैटर तैयार कर लिया है। अब इसमें हम स्टफ किए हुए प्याज डाल लेंगे और उसे बेसन से अच्छी तरीके से कोट कर लेंगे। हमने तेल को गर्म कर लिया है। अब इसमें हम स्टफ किए हुए प्याज को बेसन के घोल में डुबोकर इसमें डाल लेते हैं। सारे स्टफ किए हुए प्याज को तेल में डाल देने के बाद इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। अब ये नीचे की तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसे हम पलटा लेते हैं और दूसरी तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक के भून लेंगे। अब ये दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसे हम एक टिश्यू पेपर रखे हुए प्लेट में निकाल लेते हैं। आप इसे सर्व करिए टमाटो सॉस, ग्रीन चटनी या तो फिर शेजवान सॉस के साथ में। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करिए और शेयर करिए।